ये वीडियो आपकी डिमांड पर की जा रही है शूट, क्योंकि आप में से कई सारे लोगों ने मेरे से पूछा है कि कैसे हम इंटरनेट स्पीड बढ़ा सकते हैं अपने लैपटॉप की। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप windows 10 यूज़ करते हैं और उसमें इंटरनेट बहुत ही स्लो चल रहा है, यानी कि बहुत ही स्लोली स्लोली आपका इंटरनेट चल रहा है, आप वाईफाई से कनेक्ट करते हैं, राउटर से कनेक्ट करते हैं, हॉटस्पॉट से कनेक्ट करते हैं, आपका इंटरनेट स्लो चल रहा है, कुछ स्टेप्स बताऊंगा जिनके जरिए आपका इंटरनेट बूम हो जाएगा। तो चलिए समझते हैं आज की इस वीडियो में कि कैसे हम windows 10 में इंटरनेट की स्पीड बढ़ा सकते हैं। तो चलिए चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन पर।
तो दोस्तों अब मैं आपको इस वीडियो में कुछ स्टेप्स बताऊंगा जिसके ज़रिए आप अपने windows 10 में जो भी आपका इंटरनेट ज़्यादा यूज़ हो रहा है उसे आप कैसे कम कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने विंडो सर्च बार में व्यू नेटवर्क कनेक्शन सर्च कर देना है, व्यू नेटवर्क कनेक्शंस, ठीक है, व्यू नेटवर्क कनेक्शंस। इसे आप जैसे ही ओपन करेंगे तो सिंपली से आपको वो वाला नेटवर्क सिलेक्ट कर लेना है जिससे आप इंटरनेट चलाते हैं। तो यहाँ से मैं वाईफाई से चलाता हूँ, इस पर मैं डायरेक्टली लाइट राइट क्लिक करूँगा और राइट क्लिक करने के बाद इस पर अपन प्रॉपर्टीज़ में चले जाएंगे। इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद यहाँ पे आपको फोर्थ ऑप्शन मिलेगा इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 4, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक प्रॉपर्टीज़ का आपको एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आपको यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कई सारे डीएनएस आपको डालना पड़ेंगे। एक्स्ट्रा आप डीएनएस लगा सकते हैं, जो कि गूगल का फ्री डीएनएस होता है, वो मैं यूज़ करता हूँ 8.8.8.8 या फिर 8.8.4.4, ये मैं यूज़ करता हूँ। अब डीएनएस क्या होता है? देखिए डीएनएस डोमेन नेम सिस्टम होता है, जो कि एक अलग से आपका एक सिस्टम बना देता है जिसके जरिए आपकी इंटरनेट स्पीड ज़्यादा बढ़ सकती है। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे देखिए use the following DNS server address, इस पर आपको क्लिक कर देना है और प्रेफर डीएनएस सर्वर यहाँ पे आपको लिख देना है 8.8.8.8। मैं इसमें ज़्यादा आपको डिटेल में नहीं समझा रहा हूँ, नहीं तो फिर ये वीडियो लंबी हो जाएगी। आपको ये करना है और अल्टरनेटिव में भी इसी एक और डाल दीजिए आप 8.8.4.4। ये गूगल का डीएनएस है जो कि सिक्योर है और फास्ट इंटरनेट प्रोवाइड कराता है। ये करने के बाद आपको सिंपली ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे ही ओके पर आप क्लिक कर देंगे और आपका ये डीएनएस सेट हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, इसे आपको क्लोज करना है और वापस आ जाना है। ये एक थी एक पहली सेटिंग। दूसरी सेटिंग है जो मैं आपको बताने वाला हूँ, clear Windows 10 temporary files. तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, डिस्क क्लीनअप यहाँ पे सर्च करना पड़ेगा। डिस्क क्लीनअप, ये आप देख सकते हैं डिस्क क्लीनअप सर्च हो गया है। इसको आपको ओपन करना है और यहाँ पे आपको सी ड्राइव को सिलेक्ट करना है जिससे ज़्यादा आपका स्पेस मिले सी में, ठीक है। उसे आपको सिलेक्ट करना है और खोल लेना है। जैसे ही आप खोल लेंगे तो यहाँ पे अनवांटेड टेम्पररी फाइल को आपको डिलीट कर देना है। इसमें रिसाइकल बिन भी होता है। देखिए मैं थंबनेल टेम्पररी फाइल्स पे देखिए जैसे क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 4.17 जीबी मेरा फ्री हो गया। मैं यहाँ पे रिसाइकल बिन भी क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पे देखिए 19.8 जीबी फ्री हो गया। तो मैं जो जो आपको अनवांटेड फाइल्स हैं उसको आपको सिलेक्ट कर, सिलेक्ट करना है और यहाँ पे डिलीट कर देना है या फिर ओके क्लिक कर देना है, जिससे ये परमानेंटली इससे डिलीट हो जाएंगी। अब ये देखिए क्लीन हो रही है मेरी सी फाइल, तो ये देखिए थोड़ा इसमें टाइम लगेगा। तो इस तरीके से आप अपनी फाइल्स को क्लीन कर सकते हैं। जितना ज़्यादा आपके Laptop में स्पेस रहेगा उतना ज़्यादा आपकी बैंडविड्थ अच्छी रहेगी या फिर इंटरनेट स्पीड बढ़ने के चांसेस उतने ज़्यादा रहते हैं। तीसरा होता है आपको मीटर्ड कनेक्शन। मीटर्ड कनेक्शन को डिसेबल करने के लिए आपको कुछ नहीं करना पड़ता है। सबसे पहले आपको उसी इंटरनेट से कनेक्ट हो जाना है जिससे आप इंटरनेट चलाते हैं। तो सिंपली से मैं अपने वाईफाई से कनेक्ट हो जाता हूँ, रियलमी एक्स सेवन मैक्स से। ये देखिए कनेक्ट हो गया है। अब यहाँ पे ये देखिए कनेक्ट होने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन शो करेगा आपको, एक सेकंड वेट करिए। ये देखिए ऑप्शन शो करने के यहाँ पे प्रॉपर्टीज है ना, इस पे आपको क्लिक करना है, डायरेक्टली यहाँ आ जाएगा। और यहाँ पे ये देखिए ये लिखा रहेगा set as a metered connection, इसे आपको ऑफ कर देना है। देखिए मैं इसे परमानेंटली आपको सजेस्ट नहीं करूंगा आप ये ऑफ करें। अगर आप राइट राउटर यूज़ करते हैं तो आप इसे ज़रूर ऑफ करें। अगर आप खुद का आपका मोबाइल का इंटरनेट यूज़ कर सकते हैं हॉटस्पॉट से तो आप इसे यूज़ ना करें। अगर आप इसे ऑफ करके रखेंगे तो आपका बहुत ही ज़्यादा इंटरनेट खपत होगा। मीटर्ड कनेक्शन के थ्रू हम सिस्टम को ये बताते हैं कि हमारे पास लिमिटेड डेटा है, इसी के कारण आप थोड़ा थोड़ा इंटरनेट ही यूज़ करें। तो अगर आप राउटर यूज़ करते हैं तो आप इसे डिसेबल करके रखें और इंटरनेट यूज़ करते हैं जैसे कि पर्सनल हॉटस्पॉट मोबाइल के जरिए, तो आप इसे ऑन करके रखें। ये एक तीसरी सेटिंग थी। चौथी सेटिंग पे तरफ चलते हैं, वो आता है डिसेबल विंडो अपडेट। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपके विंडोज़ बार में सर्च कर देना है सर्विसेज। सर्विसेज सर्च करने के बाद इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद सबसे नीचे जाएंगे तो यहाँ पे देखिए डिसेबल विंडो अपडेट एक मिल जाएगा। विंडो अपडेट आपको यहाँ पे सर्च कर देना है। तो कहाँ है विंडो अपडेट, तो आप देख सकते हैं ये रहा है विंडो अपडेट। ये विंडो अपडेट है। देखिए मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ आप इसे स्टॉप करके रखें। तो सबसे पहले आपको इस पर राइट क्लिक करना है और यहाँ से आपको स्टार्ट और स्टॉप कर देना है। तो ये देखिए मैंने अपने विंडो अपडेट को स्टार्ट कर दिया है, जो कि मुझे परमानेंटली विंडो के अपडेट मिलते रहे। लेकिन आपके इंटरनेट ज़्यादा खपत हो रही है तो आप इस पर राइट क्लिक करके स्टॉप भी इसे कर सकते हैं। देखिए मेरे इंटरनेट इतनी अभी ज़्यादा खपत नहीं होती है, तो आप अगर विंडो के अपडेट लेना चाहते हैं या फिर आप सिक्योर रहना चाहते हैं, मेनली कहने का मतलब ये है, तो आप इसे ऑन ही रखें हमेशा। अगर आपको परेशानी हो रही है इंटरनेट चलाने में तो कुछ टाइम के लिए इसे ऑफ कर दें, फिर आप इसे ज़रूर ऑन कर लें। तो जब भी आपको इंटरनेट चलाने में दिक्कत हो तो आप इसे यहाँ से स्टॉप भी कर सकते हैं। ये थी एक चौथी सेटिंग जिसके जरिए आपके इंटरनेट की स्पीड भी बढ़ सकती है। पांचवी सेटिंग है डिसेबल इनेबल ईथरनेट और वाईफाई इन नेटवर्क। ठीक है, तो सबसे पहले इसमें आपको क्या सर्च कर देना है, नेटवर्क सर्च कर देना है विंडो बार में। जैसे ही आप नेटवर्क सर्च करेंगे ये सेटिंग खुलेगी, इसे आपको ओपन करना है। इसे ओपन करने के बाद नेटवर्क शेयरिंग सेंटर पे जाना है। तो आपको यहाँ पे जाना है नेटवर्क से नेटवर्क एंड इंटरनेट। जैसे ही आप नेटवर्क एंड इंटरनेट पे चले जाएंगे तो नीचे आप जाएंगे और आपको एक ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपको ये देखिए यहाँ पे कुछ खुल जाएगा, कुछ इस तरीके का मतलब पेज। ऐसा खुलने के बाद यहाँ पे आप देखिए लेफ्ट हैंड साइड पर ऊपर की ओर चेंज अडेप्टर सेटिंग लिखा होगा, ठीक है ना, चेंज अडेप्टर सेटिंग, और इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप जिस इंटरनेट से यूज़ करते हैं, मैं इसे वाईफाई से यूज़ करता हूँ, तो उस पर रख कर आपको राइट क्लिक करके एक बार इसे डिसेबल कर देना है और उसी को हाल के हाल इनेबल कर देना है, जिससे ये हो जाता है उसे पता चल जाता है कि हाँ एक इंटरनेट यहाँ से चल रहा है। तो इसे आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, इनेबल और डिसेबल कर देना है एक बार बस।
अगली सेटिंग में आपको बताता हूँ, वो आता है अगर आप राउटर यूज़ करते हैं, मान लीजिए आप इंटरनेट यूज़ नहीं करते हैं और राउटर यूज़ करते समय आपका इंटरनेट नहीं चल रहा है, तो आपको क्या करना है, अपने राउटर का पावर प्लग हटा देना है और 10 सेकंड बाद फिर से उसे ऑन कर देना है, या फिर पावर सप्लाई काट देनी है, फिर 10 सेकंड बाद ऑन करता है। इससे ज़्यादातर चांसेस है कि आपकी इंटरनेट स्पीड बढ़ जाएगी। और अगली जो सेटिंग है वो आपको बताना चाह रहा हूँ, अनइंस्टॉल वन नोट ऐप। देखिए कई सारे लोग होते हैं जो विंडो में एक ऐप पड़ा रहता है वन नोट, ये वाला ऐप है, इसे आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। इसे अनइंस्टॉल करने से ये फ़ायदा होगा, ये विंडो में ज़्यादा लैगिंग कराता है या फिर विंडो को ज़्यादा हैंग कराता है और आपकी बैंडविड्थ यूज़ करता है, इंटरनेट यूज़ करता है बैकग्राउंड में। तो इसका अगर आप यूज़ नहीं करते हैं तभी आप इसे अनइंस्टॉल करें, अदरवाइज़ देखिए मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ तो मैं इसे अनइंस्टॉल कर दूँगा। अनइंस्टॉल पर क्लिक किया और अनइंस्टॉल क्लिक कर दिया तो ये ऐप अनइंस्टॉल्ड हो जाएगा कुछ देर बाद। अगर आप इसका यूज़ नहीं करते हैं तभी करें, अगर आप यूज़ करते हैं तो कोई फोर्स नहीं है कि ये आपको अनइंस्टॉल ही करना है, ठीक है ना। ये हो गया। अगली सेटिंग में आपको बता देता हूँ, वो है turn off background data apps. ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है जिसके ज़रिए ज़्यादातर windows 10 यूज़र्स को परेशानी झेलना पड़ती है। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, विंडो आई दबाना है, जैसे ही सेटिंग खुल जाएगी उसमें आपको जाना है प्राइवेसी के सेक्शन में। ये दिख रहा है ना आपको प्राइवेसी, प्राइवेसी पे, प्राइवेसी पे क्लिक करना है और यहाँ पे राइट हैंड पे आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको देखने के लिए मिलेगा बैकग्राउंड डेटा। तो नीचे आपको स्क्रॉल करना है, यहाँ पे देखिए ये लिखा है बैकग्राउंड ऐप्स, लिखे हैं ना, तो बैकग्राउंड ऐप्स पे आपको क्लिक करना है। बैकग्राउंड ऐप्स ये होते हैं आपके बैकग्राउंड में डेटा का यूज़ करते हैं। अगर आप इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं तो ये अपडेटिंग में डेटा का यूज़ करेंगे या फिर बैकग्राउंड में ये खुद काम करते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये कैमरा की क्या ज़रूरत है हमें बैकग्राउंड में, फिर भी ये यूज़ हो रहा है। तो यहाँ से जो जो आपको बैकग्राउंड ऐप यूज़ नहीं करने हैं उसे आप ऑफ कर देंगे, ठीक है ना। तो यहाँ से तो मैं कोई भी यूज़ नहीं करने वाला हूँ, तो मैं सारे एक ही बार में यहाँ से ऑफ कर दूँगा। ये देखिए मैंने ऑफ कर दिए है, अब मेरा इंटरनेट कहीं भी खपत नहीं होगा। अगर आपकी और भी प्रॉब्लम्स है इससे रिलेटेड तो मुझे नीचे कमेंट्स में आप बता सकते हैं।
तो बस यही था पूरी वीडियो में, बताइए मुझे कमेंट्स पे और किस टॉपिक पे आपको वीडियो देखना पसंद है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। Thank you so much for watching this video and कल मिलते हैं।